Supreme Court ने शाही ईदगाह मस्जिद से जुड़े Allahabad High Court के फैसले पर रोक लगा दी है। Allahabad High Court ने अपने आदेश में मथुरा स्थित कृष्ण जन्मभूमि मंदिर से सटी शाही ईदगाह मस्जिद में सर्वेक्षण की अनुमति दी थी। हाई कोर्ट ने ये सर्वेक्षण अदालत की निगरानी में करवाए जाने का आदेश दिया था। अब Supreme Court ने कहा है कि पूरे मामले की सुनवाई हाई कोर्ट में जारी रहेगी, लेकिन सर्वे पर अंतरिम रोक रहेगी। न्यूज़ एजेंसी पीटीआई की एक रिपोर्ट कहती है, जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस दीपांकर दत्ता की बेंच ने मंगलवार 16 जनवरी को Allahabad High Court के फैसले पर रोक लगा दी। कहा कि इस मामले में कुछ कानूनी मुद्दे सामने आए हैं। मंगलवार को Supreme Court में सुनवाई शुरू होते ही मस्जिद कमेटी के वकील तस्नीम अहमदी ने हाई कोर्ट के फैसले पर सवाल उठाया। Allahabad High Court ने अपने आदेश में कमिश्नर तैनात करने के लिए कहा था। कमिश्नर को मस्जिद के सर्वे की जिम्मेदारी दी गई थी। इसके बाद बेंच ने कमिश्नर की नियुक्ति के लिए हाईकोर्ट में दिए गए अस्पष्ट आवेदन पर सवाल उठाया। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक कोर्ट ने हिंदू पक्ष के वकील श्याम दीवान से कहा, क्या कोई आवेदन इस तरह से दायर किया जा सकता है? कमिश्नर की नियुक्ति के लिए अस्पष्ट आवेदन दायर नहीं किया जा सकता। इसका उद्देश्य बिल्कुल स्पष्ट होना चाहिए। आपको स्पष्ट रूप से बताना होगा आप क्या चाहते हैं, ये भी कि आप कमिश्नर से क्या करवाना चाहते हैं। इस पर गौर करने के लिए सब कुछ कोर्ट पर नहीं छोड़ा जा सकता। Supreme Court ने मुस्लिम पक्ष की याचिका पर सुनवाई करते हुए आगे कहा, इस मामले में हाईकोर्ट में सुनवाई जारी रहेगी, लेकिन सर्वे करने के लिए कोर्ट कमिश्नर की नियुक्ति पर अंतरिम रोक रहेगी। आपको ये भी बताते चलते हैं कि Allahabad High Court ने शाही ईदगाह पर क्या कहा था। 14 दिसंबर 2023 को Allahabad High Court में मामले की सुनवाई हुई थी। कोर्ट ने मथुरा में श्री कृष्ण जन्मभूमि मंदिर से सटे शाही ईदगाह परिसर के सर्वेक्षण के लिए अदालत की निगरानी में एक एडवोकेट कमिश्नर की नियुक्ति की मांग को स्वीकार कर लिया था। हिंदू पक्ष ने वाराणसी के ज्ञानवापी परिसर की तर्ज पर मथुरा में भी सर्वे की मंजूरी देने का याचिका दायर की थी। Allahabad High Court में श्री कृष्ण विराजमान और सात अन्य पक्षकारों ने वकील हरिशंकर जैन, वकील विष्णु शंकर जैन, प्रभास पांडे और देवकी नंदन के माध्यम से याचिका दायर की थी। याचिका में श्री कृष्ण जन्मभूमि से सटे शाही ईदगाह परिसर का एएसआई सर्वे कराने की मांग थी। याचिका में कहा गया था कि शाही ईदगाह वाली जगह पर पहले श्री कृष्ण जन्मभूमि मंदिर था, जिसे मुगल शासक औरंगजेब के शासनकाल में तोड़कर मस्जिद में बदल दिया गया था। अब Supreme Court ने मस्जिद समिति की याचिका पर हिंदू संगठन भगवान श्री कृष्ण विराजमान और अन्य याचिकाकर्ताओं से जवाब देने को कहा है। मामले में अगली सुनवाई होगी 23 जनवरी को। इसमें जो भी अपडेट्स आएंगे वो हम आप तक ज़रूर पहुंचाएंगे। तमाम जानकारी आपके लिए लेकर आए थे हमारे साथी रवि सुमन। मेरा नाम दिव्यांशी सुमराव है। आप देखते रहिए The Lallantop. बहुत बहुत शुक्रिया।